जनता के बीच में जाकर मानी मोदी जी की जो योजना है जो विक्सित भारत बनाने की एक उनकी सोच है उस सोच को साकार करने के लिए यहां पर जो भी हर संभाव प्रयास होगा उसको हम लोग करने का काम करता है जनता के विश्वास पर खड़ा उतना एक चुनोती होती है लेकिन हम लोग जनता के बीच में हमेशा रहें हैं जनता के बीच में हमेशा रहेंगे और जनता के बीच में जब आप रहिए उनका जो लाड़ प्यार मिलता है छोटी छोटी जो समस्याएं होती है उसका समाधान ह जो बड़ी चीजे हैं उसके बारे में भी हम लोग मिल जूल कर कोई योजना बनाने का काम करते हैं जब जनता की सोच के अंवरूप योजनाय बनती है उस पर विकास होता है तो जनता को खुशी भी होती है तो निश्चित रूप से हमारी ये जिम्मेदारी रहेगी और हमारा ये प्रियास रहेगा कि जनता से मिलकर उनकी सोच के अंसार यहां का विकास हो और पूर्पूर का विकास यहां का जो आधार घुट धाचा है तो निश्चित रूप से पिस्वस्तर का हो जैसा माननी मोदी जी चाहते हैं और आप जानते हैं यह कुम्ब का छेत्र है पूर्पूर के विकास में हम लोग लगातार प्यास करते हैं पाइटी ने हमारे उपर भरोसा जताया है इसके लिए हम अपने सीर सुनिफत का अभापकट करना चाहते हैं मानी प्रधान मंत्री जी का मानी राष्ट्रिय अध्यक जी का मानी ग्रह मंत्री जी का मानी स्री सु मानी उप्मुक्हमंत्री स्री केसव प्रसान मौरिया जी का, मानी उप्मुक्हमंत्री स्री ब्रिजेश पाथक जी का, मानी प्रदेश अध्यक जी का, आदेनी स्री धरम पाल जी, प्रदेश संगठन महामंत्री जी का, पूरे प्रदेश मेर्तत्र के प्रपी हमाभाद पकट क हैं कि उन्होंने हमारे उपर विश्वास जताया है और निश्चित रूप से उनके विश्वास पर खळा उतरने का हमारा पूरा प्रयास रहेगा और खळा उतर कर इस पूल पूर भ्लोक सभा को एक बड़ी जीत देकर हम लोग यहां पूल-पूर के विगास में एक नया क्रितिवान इस्थापिक करेंगे यही हमारा पूर्पक्ष को लेकर आप क्या कहेंगे समुझी नीतियों को लेकर आपकी क्या विचादा रहें देखिए विपक्ष जनता से कट गया है जनता क अजनता से मेरी अपील है कि माल impose अंती जी का लक्ष है इस देश विक्सित भारत बनाना और हम लोग की दिन्मेदारी है कि वी स्विक्सित भारत बनाने में अपना योगदान दे सके यही हमसों का प्रयास है